आज विपत्ती का भारत देश और विश्व पर दौर है और भारत देश इससे सबस्यादा एफेक्टेड है हम इस वक्त में इस कठिन वक्त में अपने साथियों की मदद के लिए अपनी जानकारी के हिसाब से यहां दवाई लेकर आए हैं हम देख रहें समाज में इस वक्त लोगों को क्या-क्या तकलीफ हो रहीं, क्या-क्या दिक्कते हो रही है उन्ही दिक्कतों को कम करने का यहां एक प्रियास है जो ये डवा हम आपके सामने रख रहे हैं दवात साथियों निश्चित रूप से बहुत कारगर है लेकिन मैं आपसे निविदन करूँगा साथियों कि इन दवाओं को सपोर्टिंग थेरेपी के रूप में माने और किसी भी कुसलची की सरक से प्रेस्क्राइब कराके ही कोई भी दवा ले और जो कन्वेशनल ट्रीक्मेंट आप मरीज को दे रहे हैं वो मत छोड़े लेकिन हाँ साथ में ये दवा कारगर है आप इसको लेकर मरीज के बेतर और जल्दी स्वस्थ होने की इच्छा रख सकते हैं ऐसा मेरा प्रयास है तो चलते हैं साथियों आपको बताते हैं यहां सिम्टम की होमियोपेथी में सबसे कारगर दवा एक साथियों इस स्थिती आती है फिपड़े का इंफेक्शन हो और मरीज पूरी तरह डिप्रेस और होपलेस हो गया हो अपनी बिमारी को ले के उसको इत्ता डेप्रेसन हो और फोपलेस नाउमीद हो गया हो अब सात की स्थिती हो और नाउमीद हो गया हो तो अगर ऐसी स्थिती हो सातियों तो इसे सिती को ठीक करने के हुमियोपेथी में बहुत अछी दवाए स्टैनम मिटालिकम आप स्टैनम मेट 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ऐसे मरीज को दे सकते हैं जो बेहर डिप्रेशन में हो और होपलेस हो गया हो खांस-खांस के उसका बुरा हालो लंग्स इंफेक्शन में यहाँ दवा ऐसे मरीज को लाब देगी और पूरे परिवार में खुशियां वापस लाएगी ऐसी मुझे उमीद है यह साथियों दवा थी आपकी परिशानी की दवा साथियों बहुत कारगर है लेकिन हम आपसे यह अवश कहेंगे कि कोई भी दवा कुसल्ची की सक्थ से प्रिस्काइब करा के लिनी चाहिए और यह दवा आपका इस वकत विपत्ती के दौर में जो कन्वेशनल टीटमेंट चल रहा है उसका विकल्प नहीं है यह दवा एक सपोर्टिंग ठेरेपी के रूप में सपोर्टिंग रेमेडी के रूप में काम कर सकती है समाज को साथियों इन दवाओं की आवशक्ता है अगर आपको यहाँ वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करिएगा आपने चैनल को सब्स्राइब करिएगा और बेल आइकन का बटन क्लिक करके सबसे पहले हमाएं साथ हर वीडियो में जुड़े रहिएगा पुना आपके मरीज की जल्द से जल्द रिकवरी के लिए और इस समाज में सब के स्वस्त रहने की कामना के साथ डॉक्टर उमंखना क्लिनिक आपको इती देर साथ रहने के लिए धरनेवाद देता है शुक्रियादा करता है आप जल्दी से स्वस्त हों आप जल्दी से वापस काम पे लोटें आप जल्दी से घर वापस आएं यदि कोई साथ ही हमारा स्पताल में है ऐसी मैं काम ला करता हूँ करता है झाल झाल